दोस्तों यदि आप zingoy से गिफ्ट कार्ड परचेज किए हैं तो आप दो तरीके से यूज कर सकते हैं गिफ्ट कार्ड को। दोनों तरीका मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, वीडियो में आखिरी तक बने रहिए। पहला तरीका यह है गाइस कि गिफ्ट कार्ड को आप zingoy पर ही सेल करके और वो पैसा अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। कैसे सेल करना है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए यहाँ पर प्लस का आइकन दिख रहा है, देखिए यहाँ पर प्लस का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन है, get link, buy gift card, sell gift card. आपको तीसरा वाला ऑप्शन पे यानी सेल गिफ्ट कार्ड पे क्लिक करना है। सेल गिफ्ट कार्ड पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए सर्च बाय स्टोर और ब्रांड नेम, यहाँ पर सर्च कर लीजिए, जिस भी ब्रांड का गिफ्ट कार्ड है आपके पास वो सर्च कर लीजिए। जैसे आपके पास यहाँ पर देखिए के एफ सी या ए जी ओ का है तो ए जी ओ पर क्लिक कर लीजिए। ए जी ओ पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर gift card number, gift card pin, expiry date, gift card balance, selling price, यानी कि जितना का गिफ्ट कार्ड है उससे कम अमाउंट में भी आप सेल कर सकते हैं या फिर आप उससे ज़्यादा अमाउंट में भी सेल कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन यहाँ पर सिलेक्ट रहने देना है, एडिशनल टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पर देख लेना है गाइज, लिख लेना है और इस बॉक्स को चेक मार्क करके और कंफर्म पर क्लिक कर लेना है। कंफर्म पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा गाइज तो आपका जो गिफ्ट कार्ड है वो zingoy पर लिस्टेड हो जाएगा और उसके बाद कोई भी पर्सन आपका गिफ्ट कार्ड परचेज कर लेता है तो वो अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ऐड हो जाएगा या फिर zingoy में ऐड हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है गाइज कि जिस भी कंपनी, जिस भी वेबसाइट का, जिस भी ब्रांड का गिफ्ट कार्ड आपने परचेज किया है, ब्रांड के वेबसाइट पर जाकर के आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूं, मैं गिफ्ट कार्ड परचेज किया हूं अमेजॉन का। देखिए यहाँ पर थ्री लाइन पे हम क्लिक करते हैं और मैं आपको दिखाता हूं कि मैं गिफ्ट कार्ड परचेज किया हूं या नहीं, और दिखाता हूं कि गिफ्ट कार्ड को कैसे हम दूसरे तरीके से यूज करेंगे। देखिए यहाँ पर गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन है, गिफ्ट कार्ड पे या फिर माई ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे। नीचे में माई ऑर्डर्स का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद गाइस जो भी आपने गिफ्ट कार्ड परचेज किया होगा वो यहाँ पर दिख जाएगा। देखिए आज एक अप्रैल है और आज ही मैंने गिफ्ट कार्ड परचेज किया है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। उसके बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। पचास रुपये का गिफ्ट कार्ड है। डिटेल्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे गाइज तो यहाँ पर गिफ्ट कार्ड का कोड दिखाई देगा और गिफ्ट कार्ड का पिन भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। गिफ्ट कार्ड का कोड यहाँ से कॉपी करते हैं और अमेजॉन पे का गिफ्ट कार्ड है तो हम अमेजॉन एप्लीकेशन ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद स्टेप बाय स्टेप दिखाते हैं कि इस गिफ्ट कार्ड को कैसे यूज करेंगे। देखिए यहाँ पर अमेजॉन में आ गए हैं, अमेजॉन पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अमेजॉन पे पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइस कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन दिखाई देगा, गिफ्ट कार्ड्स पे क्लिक कर लीजिए।
गिफ्ट कार्ड्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे गाइज तो ऊपर में ऑप्शन दिखाई दे रहा है add a gift card, e gift card, brand gift cards, physical gift card. तो आपको ऐड गिफ्ट कार्ड यानी फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइज यहाँ पर देखेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर गिफ्ट कार्ड कोड यहाँ पर फिल करने का ऑप्शन आ रहा है। तो गिफ्ट कार्ड कोड मैंने zingoy एप्लीकेशन में जहाँ से गिफ्ट कार्ड परचेज किया था वहाँ से कोड मैंने कॉपी कर लिया है। वो कोड मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा। पेस्ट करने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं add gift card to balance, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइज तो प्रोसेस हो रहा है और उसके बाद देख सकते हैं गाइज गिफ्ट कार्ड ऐड हो चुका है हमारे अमेज़ॉन पे में। देख सकते हैं पहले से चालीस रुपया अमाउंट था, गिफ्ट कार्ड ऐड होने के बाद नब्बे रुपया बैलेंस हो गया है गाइज, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बैक यहाँ से जाते हैं और दिखाते हैं अपडेटेड बैलेंस। यहाँ पर क्लिक करते हैं और देखिए अपडेटेड बैलेंस यहाँ पे नब्बे रुपया हो चुका है। तो इस तरह से आप zingoy का गिफ्ट कार्ड अलग-अलग तरीके से यानी दो तरीके से यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.